नमस्कार दोस्तों, patanjali homeopathic के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे दर्द निवारक दवा, यानी कैसा भी दर्द हो, चाहे बदन दर्द, सिर दर्द, <clears throat> मांसपेशियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटना का दर्द, पेडू का दर्द, किसी प्रकार का दर्द हो तो उन सभी दर्द के लिए केवल एक दवा आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से लेना है, जिसका नाम है r81। ठीक है, r81 आपको ले लेना है। और <clears throat> आपको कैसे पीना है तो इस वीडियो के अंत में बताएंगे। अब देखिए इस r81 में कौन-कौन सी दवा डाली गई है। देखिए इसके अंदर एक दवा ये है अनारमिटा कोकुलस, दूसरा है अरेनिया डायडेमा, तीसरा है सिमी सिक्यूका सिक्यूगा रेसेमोसा, ठीक है, सिट्यूलस यानी कोलोसिथिस, और इसमें है साइक्लोमेन यूरोपिमम, यानी ये सारी दवा इसमें डाली गई है। ठीक है, इसका कॉम्बिनेशन है। अगर आप केवल r81 को लेते हैं और आप अपने घर में रखते हैं तो लगभग आज के दौर में तो दौड़ भाग की ज़िंदगी में देखते हैं कि सिर दर्द हो, पैर दर्द हो, हर प्रकार के दर्द को दूर करने के लिए ये आपका r81 होना घर में बहुत ज़रूरी होता है, सबके घर में। ठीक है, आप इंग्लिश दवा यूज करते हैं तो उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो आप इस दवा को अपने घर में रखिए और कुछ भी दर्द हो तो उसे आप दीजिए, आप देखेंगे 10 से 15 मिनट के अंदर काफ़ी आराम हो जाएगा। कैसे डोज लेना है अभी बता रहे हैं, पहले यहाँ देखिए इसमें ये दवा डाली गई है। ठीक है, लक्षण क्या होने चाहिए ये लेंगे, आपके सिर में दर्द होना चाहिए, बादसूली दर्द होना चाहिए, मांसपेशियों का दर्द होना चाहिए, जोड़ों की पीड़ा होनी चाहिए, है ना, पेडू का दर्द होना, पेट का दर्द हो, कोई भी दर्द हो, सभी दर्द की एक दवा r81। अब देखिए क्रियाविधि, यानी हर दवा का, चाहे आप इन दवाओं को अलग ले लीजिए या केवल एक दवा लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। ठीक है, क्योंकि ये दवा अनर्मिटा कोकुलस जो ये दवा है ये भी सिर दर्द के लिए, ऐंठन के लिए, मासिक धर्म संबंधी पीड़ा के लिए, ये सारी दवाएं हैं। ठीक है, तो ये देख रहे हैं जो भी मैंने इन दवाओं का नाम लिया, इन सभी दवा के सिम्टम क्या-क्या होते हैं यहाँ पर दिया गया है, तो आप पढ़ सकते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा वीडियो को जल्दी से आगे बढ़ा रहे हैं। ठीक है, ये है सभी दवाओं का उपयोग। ठीक है, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। देखिए, ठीक है, ये सभी दवा जो अलग-अलग इसमें दवा कॉम्बिनेशन डाला हुआ है, आप एक दवा लेंगे तो देखिए ये साइक्लोमेन यूरोपिमम सिर दर्द, आधा सिरा का दर्द, यानी कुछ लोगों को अधकपारी हो जाता है, पीड़ा युक्त मासिक धर्म संबंधी विकार, यानी ये सारी दवाएं आप एक दवा लेंगे तो सबके लिए काम करेगा। ठीक है, ये r81 आप जाके अभी ले लीजिए। अब देखिए इसे कैसे यूज करना है दोस्तों।
ठीक है, तो जिन लोगों के हाथ में कंपन होता है वो भी जिंगो बाइलोबा ले सकते हैं और ये जिंगो बाइलोबा भी r81 में डाली हुई है। खुराक की मात्रा सामान्य प्रतिदिन, यानी जब आपका दर्द करे तो तीन से चार बार भोजन के बाद लेना है और उसमें थोड़ा पानी पानी डाल के आधा कप पानी में पंद्रह से बीस बूंद, पंद्रह से बीस बूंद, ठीक है, पंद्रह से बीस बूंद आधे कप पानी में डाल देना है और ले लेना है। अगर ज़्यादा उग्र स्थिति हो, आपके ज़्यादा सर दर्द कर रहा हो तो ये पहले एक डोज लीजिए, आधे कप पानी में पंद्रह से बीस बूंद डालिए और फिर अगले एक से दो घंटे बाद फिर वही वही क्रिया एक बार फिर से कर लेंगे तो निश्चित रूप से एक घंटे बाद आपको काफ़ी आराम हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे वीडियो पाने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम जो चीज़ बजाते हैं दोस्तों वो प्रूफ के साथ बताते हैं आपको कि ये सारी दवा कैसे यूज करना है, किस तरीके से यूज करना है, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है।